जनसंख्या संतुलन की है जरूरत। श्याम जाजू, पूर्व भाजपा उपाध्यक्ष, विजयादशमी को नागपुर में अपने वार्षिक उद्बोधन में संघ प्रमुख श्री मोहन भागवत जनसंख्या पर अपनी चिंता व्यक्त की और जनसंख्या नीति पर विचार का आह्वान किया। उन्होंने कहा कि जनसंख्या की वृद्धि और असंतुलन देश में एक बड़ी समस्या बन रहे हैं और इस पर आने वाले पचास वर्षों को ध्यान में रखकर समग्र नीति बनाने की आवश्यकता है। देश में बढ़ती संघ प्रमुख द्वारा जनसंख्या वृद्धि और संतुलन जैसे महत्वपूर्ण विषय का उल्लेख अत्यंत सामायिक है। यह हमारे सामने घटती एक ऐसी विकराल समस्या है जिसे यदि समय रहते नहीं रोका गया तो यह राष्ट्र के अस्तित्व को ही संकट में डाल सकती है। जनसंख्या की इस भारी वृद्धि के कारण आने वाला समय चुनौतियों से भरना होगा। देश के हर व्यक्ति को न्यूनतम जीवन गुणवत्ता देना हमारे देश के नीति नियंताओं के लिए एक असंभव सा लक्ष्य होगा। जब जनसंख्या विस्फोटक स्थिति में पहुंच जाती है तो संसाधनों के साथ उसकी गैर अनुपातिक वृद्धि होने लगती है, इसलिए इसमें स्थिरता लाना जरूरी होता है। ब्रिटिश बीती जुलाई संयुक्त राष्ट्र संघ ने विश्व जनसंख्या संभावना दो हज़ार बाईस शीर्षक से एक रिपोर्ट प्रस्तुत की थी, जिसके अनुसार आने वाले पंद्रह नवंबर को विश्व की जनसंख्या आठ अरब हो अर्थशास्त्री आठ देशों में सीमित होगी, जिसमें भारत यह प्रमुख है। आज दुनिया की आठ प्रतिशत हमारे जनसंख्या हमारे देश में रहती है, जो दो पर मात्र है। दो हज़ार ग्यारह की जनसंख्या में हम विकास जाएगी और दो हज़ार पचास तक लगभग दस अरब हो जाएगी और यह वृद्धि मुख्यतः दुनिया के कुल भूभाग का दो दशमलव चार प्रतिशत एक सौ इक्कीस करोड़ थे, जो अब लगभग एक सौ तीस करोड़ से ऊपर हो गए हैं और शीघ्र ही चीन को पीछे छोड़कर जनसंख्या में पहले स्थान पर आ जाएंगे। मुद्दा इसके लिए संकीर्ण वर्गीय सोच और माल्थस के अनुसार संसाधनों में वृद्धि की तुलना में जनसंख्या दोगुनी रफ्तार से बढ़ती है। हम देश में भी देख रहे हैं, आज विकास की गति बहुत तेज है, जनसंख्या वृद्धि उससे भी अधिक। इसी असमानता की वजह से भारत की ओर बढ़ते हुए भी वैश्विक सूचकांकों में पिछड़ जाता है। बढ़ती आबादी आज एक बड़ा है और पूरे देश का मुद्दा है। दलगत स्वार्थ से परे हटकर कार्य करने की जरूरत है। जनसंख्या में तीव्र वृद्धि का प्रतिकूल प्रभाव सभी पर पड़ता है। प्राकृतिक संसाधनों पर दबाव, उनका अत्यधिक दोहन, उत्पादन में कमी, पर्यावरण पर प्रतिकूल प्रभाव, जलवायु परिवर्तन, अकाल, बाढ़, सूखा और परिणामत प्रति व्यक्ति आय में कमी, निर्धनता, बेरोजगारी, अपर्याप्त जीवन, कुपोषण, महामारी और जानपदिक रोग आदि सभी के लिए बढ़ती आबादी जिम्मेदार है। जनसंख्या असंतुलन भी अहम मुद्दा है, जिसका उल्लेख संघ प्रमुख ने किया। दरअसल जनसंख्या संतुलन सामाजिक असंतुलन से देश के अस्तित्व और संतुलन का आधार है। जनसंख्या के पर जनसंख्या वृद्धि के साथ पहचान के लिए खतरा उत्पन्न हो सकता है। भारत की पहचान सर्वपंथ समभाव और वसुधैव कुटुंबकम दस सद्गुणों से हैं। तथ्य यह है कि यह पहचान यहाँ के बहुसंख्यक समाज के कारण बनी है। जनसंख्या का असंतुलन यह सांस्कृतिक पहचान मिटा सकता है। इस दिशा में गंभीरता से सोचने का वक्त आ गया है। भारत में बीते एक दशक में मुस्लिम आबादी में लगभग दो दशमलव पाँच गुना बढ़ोतरी हुई है। यह शिक्षा, स्वास्थ्य, बढ़ती कट्टरता और असहिष्णुता से जुड़ी चिंताओं के केंद्र में है। यही उल्लेख संघ प्रमुख ने किया। बीती जुलाई में विश्व जनसंख्या दिवस पर उत्तर प्रदेश के मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ की एक वर्ग विशेष की बढ़ती आबादी पर चिंता भी इसी संदर्भ में थी। उनकी और संघ प्रमुख की चिंता को मजहबी नजरिए से इतर स्वस्थ संदर्भ में देखने की जरूरत है। यह एक सार्वभौमिक सत्य है कि देश की लोकतांत्रिक व्यवस्था बनाए रखने के लिए सभी वर्गों की आबादी पर नियंत्रण रखना अनिवार्य है, अन्यथा किसी वर्ग विशेष की आबादी यदि असामान्य रूप से बढ़ती रही तो देश में संसाधनों के उचित वितरण से जुड़ी समस्याओं के साथ साथ अराजकता के हालात तक पैदा हो सकते हैं, जिसका उदाहरण हम पिछले दिनों मीडिया में आई कई खबरों से देख सकते हैं। संघ प्रमुख ने जनसंख्या वृद्धि दर को लेकर एक आंकड़े पर बात करते हुए कहा कि वर्ष उन्नीस सौ इक्यावन से दो हज़ार ग्यारह के बीच जनसंख्या वृद्धि दर में भारी अंतर के कारण देश की जनसंख्या में जहां भारत में उत्पन्न मत पंथों के अनुयायियों का अनुपात अट्ठासी प्रतिशत से घटकर तिरासी दशमलव आठ प्रतिशत रह गया है, वहीं मुस्लिम जनसंख्या का अनुपात नौ दशमलव आठ प्रतिशत से बढ़कर चौदह दशमलव दो तीन प्रतिशत हो गया है। उन्होंने यह भी कहा कि विविध संप्रदायों की जनसंख्या वृद्धि दर में भारी अंतर, अनवरत विदेशी घुसपैठ और मतांतरण के कारण देश की समग्र जनसंख्या विशेषकर सीमावर्ती क्षेत्रों की जनसंख्या के अनुपात में बढ़ रहा।